आप सबको जय यीशु। भाइयों, बहनों और बच्चों, फिर एक बार हम क्रिसमस त्यौहार के निकट आ रहे हैं। क्रिसमस हमेशा एक बहुत ही खुशी का अवसर है, लेकिन इस साल शायद हम एक नए प्रसामान्य से गुजर रहे हैं, या न्यू नॉर्मल कहते हैं अंग्रेजी में, क्योंकि जिस प्रकार की खुशियाँ मनाते थे हर साल, शायद इस साल कोरोना वायरस या कोविड उन्नीस के कारण उसको इस रीति से मना नहीं सकते हैं। बाहरी रीति से शायद ज़्यादा आडंबर, डेकोरेशंस, डांसर्स, बड़े बड़े गैदरिंग्स, खाना पीना, यह शायद संभव नहीं है। लेकिन उसके बजाय इन दिनों में सामान्य रीति से अपने परिवार के साथ हम लोग क्रिसमस का त्यौहार मना सकते हैं, क्योंकि क्रिसमस का जो आनंद, आंतरिक रीति का जो खुशी, आंतरिक रीति की जो खुशी या संतोष हम महसूस करना चाहते हैं, फैलाना चाहते हैं, उसको कभी कम नहीं कर सकते हैं। That is why what we need is interior or spiritual preparation, and that same joy has to be maintained. उसी खुशी का माहौल हमें महसूस करना और दूसरों के साथ बांटना, यह बहुत ही आवश्यक है। और इस क्रिसमस में हम परिवार का को याद करते हैं, परिवार के साथ, कुटुंब के साथ जी सकते हैं, क्योंकि माता मरियम, जैसे हम जानते हैं, यूसुफ और माता मरियम, उनका एक परिवार बना, एक बच्चे का जन्म हुआ और उन्होंने गौशाला में जन्म लिया। यह तो प्रकृति के निकट हम कह सकते हैं। हमारे पापा फ्रांसिस ने लौदातो सी में प्रकृति के विषय में समझाया, हमें प्रकृति या नेचर के साथ ज़्यादा करीब का, ज़्यादा निकटतम अनुभव करना आवश्यक है, क्योंकि प्रकृति हमें जीवन दान देती है। इसलिए हर एक वस्तु, हर एक प्रकृति के जो भी से जंतु, जानवर, मनुष्य, मनुष्य भी प्रकृति का एक भाग है, लेकिन मनुष्य ज़रूर ईश्वर के, ईश्वर का समरूप है। तो इसलिए मनुष्य को ज़रूर इन सब की हिफाजत करना आवश्यक है। तो आ, हमारे पापा फ्रांसिस ने फ्रतेली तूती में यह भी कहा है कि हम सब भाई बहन हैं, तो भाई बहन के होने के नाते हमें एक दूसरे से प्रेम करना, एक दूसरे की मदद करना आवश्यक है। और इस क्रिसमस के समय में विशेष रूप से आप आपसे आग्रह करता हूँ, जहाँ पर अनेक लोग दुख तकलीफ झेल रहे हैं, भूख के मारे, शायद लॉकडाउन के कारण या उनके जो नौकरियां निकल गई हैं, गरीबपन वे महसूस कर रहे हैं, उनकी मदद करने के लिए हमेशा हम तत्पर रहें। कुछ ना कुछ बलिदान करते हुए दूसरों के साथ अपना जो भी कुछ है उसमें से बांटें और इस प्रकार उनको भी क्रिसमस की खुशियाँ देने की हम कोशिश करें। तो ज़रूरतमंदों की मदद करना यह भी हमारा कर्तव्य बन जाता है। और क्रिसमस के समय प्रभु यीशु जो मनुष्य बन गए, उन्होंने मनुष्य पर अपना विश्वास नहीं त्यागा, क्योंकि वे मनुष्य बनकर उन्होंने यह बताया कि मैं भी आपके समान ही हूँ। तो हमारा ईश्वर क्रिस्तीय अनुभव के अनुसार, क्रिस्तीय विश्वास के अनुसार ईश्वर हमेशा हमारे पास है, निकट है, हम में है, क्योंकि हम ईश्वर के एक तरह से ईश्वर के अभिन्न अंग कह सकते हैं। तो इसलिए हमें भी उस मनोभाव को, अपनी आदतों को सुधार कर प्रेम का मार्ग अपनाना आवश्यक है। ईश्वर प्रेम है और वह हमें प्रेम करना सिखाता है, और जिस प्रकार हम ईश्वर से प्रेम करना चाहते हैं वह प्रेम हमें दूसरों के साथ बांटना है। तो क्रिसमस का संदेश यही है कि अपने भाई बहनों से प्रेम करो और उनके साथ खुशियाँ मनाओ, और प्रभु यीशु का जन्म का जन्म का जो संदेश है उसे हर जगह पर फैलाओ, क्योंकि यदि ईश्वर मनुष्य बने तो ईश्वर ने मनुष्य पर विश्वास किया और एक बालक के रूप में उन्होंने जन्म देकर बालक का रूप धारण कर वे सचमुच में मनुष्य बने, और इस प्रकार उन्होंने हमारा ईश्वर के साथ संबंध और ज़्यादा घना और ज़्यादा मजबूत किया है। इसलिए हम सब मिलकर ईश्वर के परिवार के रूप में अपने जीवन को बिताने की कोशिश करें। तो फिर एक बार मैं आपको क्रिसमस का संदेश, क्रिसमस की खुशियाँ, क्रिसमस के शुभकामनाएं अर्पित करता हूँ। आप खुशी मनाएं, भले ही हम काफ़ी कठिन समय से गुजर रहे हैं, काफ़ी चुनौतियों से गुजर रहे हैं, लेकिन हमें विश्वास, ईश्वर पर विश्वास नहीं त्यागना है, हमारा विश्वास कम नहीं होना है। तो इसलिए हम अपने भाई बहनों के साथ हम खुशी मनाते हुए उस इस त्यौहार का संदेश दूसरों के साथ मिलकर खुशी में अपना जो भी है उनको दूसरों के साथ बांटकर अपने अंतर आंतरिक रीति से हम खुशी महसूस करें। I wish you all a very happy Christmas and God's many blessings. May the child Jesus give you the uh, give you the courage and uh, also the strength to carry on in life, so that the present challenges we are able to face with the inner joy and contentment and with confidence. Thank you. God bless you.